हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। एंड आज हम डिस्कस करने वाले हैं 31 जुलाई के बाद क्या ड्यू डेट हमारी ITR की एक्सटेंड होगी या नहीं होगी। अगर ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं होती है तो क्या कोर्स ऑफ एक्शन आपका रहना चाहिए, कितनी लेट फीस आपके ऊपर लगेगी, सारी चीजों को आज डिस्कस करने वाले हैं। विदाउट एनी फर्दर do चलिए चलते हैं सीधा स्क्रीन पर एंड स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। गाइस, आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, 31 जुलाई तक हमारा GST इनकम टैक्स TDS का जो practical course है उसकी कोर्स फीस 3500 है। उसके बाद में वो जो कोर्स फीस है वो थोड़ी सी इंक्रीज हो सकती है। तो अगर आप GST income tax TDS filing, इसके प्रोविजंस, कॉम्पिटिशन्स, सारी चीजें डिटेल में बेसिक से लेकर एडवांस तक सीखना चाहते हैं तो आप चेक कर सकते हैं हमारे कोर्स को। 31 जुलाई तक आपको मिलेगा 3500 में, उसके बाद 1 अगस्त से इसकी फीस इंक्रीज हो सकती है। चलिए अब समझते हैं कि अगर आपने 31 जुलाई तक अपनी ड्यू डेट तक रिटर्न फाइल नहीं की तो क्या कोर्स ऑफ एक्शन आपका होगा, कितनी लेट फीस आपके ऊपर लगाई जाएगी, इंटरेस्ट किस तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा, उन सभी पॉइंट्स को बिल्कुल ही डिटेल में हम आज के सेशन में समझने वाले हैं कि अगर आप 31 जुलाई तक नहीं करते हैं तो किस तरीके से आपको अपनी ITR जो है वो फाइल करनी है। सबसे पहले आप समझिए जो 31 जुलाई हमारी ड्यू डेट होती है, 31 जुलाई 2022 जो ड्यू डेट है वो सेक्शन नंबर 139 सबसेक्शन 1 के अंदर होती है, जो कि नॉर्मल रिटर्न फाइलिंग का प्रोविजन होता है। नाउ अगर हम बात करें कि 31 जुलाई अगर आप मिस कर जाते हैं और गवर्नमेंट कोई भी एक्सटेंशन नहीं देती है, एक्सटेंशन की उम्मीद अभी बहुत कम है, मुझे नहीं लगता एक्सटेंशन मिलेगा। रीज़न बीइंग कल ही एक ट्विटर पर ट्वीट किया था, 4 करोड़ से ज़्यादा ITR फाइल हो चुकी हैं। सो वो 28 का डेटा था, 29, 30, 31 में अगर अप्रॉक्स जो पूरे ईयर में रिटर्न फाइल होती है वो 6 करोड़ के अप्रॉक्स होती हैं। सो अगर ये डेटा 5.5 करोड़ के ऊपर पहुंच जाता है 31 जुलाई तक तो मेरे हिसाब से कोई ज़रूरत नहीं है ड्यू डेट को एक्सटेंड करने की। जहां तक पोर्टल की बात है, छोटे मोटे थोड़े बहुत इश्यूज कभी कभार आते हैं, बट उसमें कोई ऐसा सच बड़ा इशू नहीं है जैसा पहले के टाइम पे पुराने पोर्टल पे आता था या फिर लास्ट ईयर जब नया पोर्टल आया था तब था। तो इस साल कोई पेंडेंसी और लेटेंसी मुझे ज़्यादा नहीं दिख रही है, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, हो सकता है आपके आपको थोड़ी सी वहाँ पर दिख रहा हो, लेकिन मेरे को कोई भी चैलेंज अभी तक ऐसा इनकम टैक्स पोर्टल के ऊपर फेस करने के लिए नहीं मिला है। सो, मेरे पास कोई स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं है जिसकी वजह से मैं बोलूँ। अगर ITR फाइलिंग, बस ये एक रीजन रहता है, अगर ITR फाइलिंग ये 6 करोड़ के आसपास पहुंच जाती है तो मुझे नहीं लगता कि ये ड्यू डेट जो है 31 जुलाई वाली ये आपकी एक्सटेंड होगी और ये बिल्कुल नहीं होने वाली है। तो इसके चांसेस बहुत कम है ड्यू डेट एक्सटेंशन के। अब क्वेश्चन आता है कि सर ड्यू डेट निकल गई सेक्शन 139(1 की, अब बताओ किस तरीके से हम रिटर्न फाइल करेंगे, क्या हम रिटर्न फाइल कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो बिल्कुल आप कर सकते हो, आप कर सकते हो सेक्शन नंबर 139 सबसेक्शन 4 के अंदर रिटर्न फाइल कर सकते हो।
इसकी जो ड्यू डेट है वो 31 दिसंबर 2022, ये जो हम बात कर रहे हैं, हमें बात कर रहे हैं असेसमेंट ईयर 22-23 के रिस्पेक्ट में, जो करंट असेसमेंट ईयर हमारा चल रहा है, इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। नाउ 31 दिसंबर 2022 तक सेक्शन 139(4 के अंदर आप जो है Return फाइल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या देना पड़ेगा, इसको बोलते हैं हम प्यार से बिलेटेड Return बोला जाता है इसको। बिलेटेड Return आप फाइल कर सकते हैं, ये प्रोविजन आपके पास रहता है। तो ऐसा नहीं है कि आप इसके बाद Return फाइल ही नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो, बस आपको लेट फीस थोड़ी सी देनी पड़ेगी, इंटरेस्ट थोड़ा सा आपका ज़्यादा लगेगा। साथ ही में अगर हम बात करें अगर हम बात करें लेट फीस की, तो सर लेट फीस बता दो कितनी लगती है। ध्यान से आप नोट कर लीजिए कितनी लेट फीस आपको देनी पड़ेगी। अगर आप अपनी टोटल इनकम अप टू 2.5 लाख दिखाते हैं, अपनी ITR के अंदर टोटल इनकम 2.5 लाख दिखाते हैं, तो आपके ऊपर कोई भी लेट फीस नहीं लगाई जाएगी। सर नोट कर लीजिए इस पॉइंट को, बहुत सारे लोग जो हैं ये गलत फहमी फैलाते हैं, 5000 की लेट फीस लग जाएगी। नहीं, मैंडेटरी नहीं है, आपको चेक करना पड़ेगा कितनी टोटल इनकम आप शो करना चाहते हो। टोटल इनकम का मतलब क्या होता है, पहले मैं एक चीज़ और क्लैरिफाई कर देता हूँ। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ टोटल इनकम की, ना कि ग्रॉस टोटल इनकम की। इनकम टैक्स की जब आप कंपटीशन करते हैं तो सबसे पहले आप पांचों हेड्स की इनकम को ऐड करते हैं, आपका ग्रॉस टोटल इनकम आता है। ग्रॉस टोटल इनकम में से आप डिडक्शंस को माइनस करते हैं तो आपकी टोटल इनकम आती है। ये सारी चीज़ें मैंने अपने कोर्स के अंदर डिटेल में समझाई हैं। जो मेरा कॉम्पिटिशन वाला सेशन है वहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने इसको बिल्कुल ही डीपली समझाया है आपको कि जीटीआई टोटल इनकम में क्या डिफरेंस होता है। तो डिडक्शंस माइनस करने के बाद जीटीआई में से जब आप डिडक्शंस माइनस करते हैं तब आपकी टोटल इनकम निकल करके आती है। सर ये टोटल इनकम समझ में आ गया। तो हम यहाँ पर बात करें टोटल इनकम अगर आपकी अप टू 2.5 लाख है तो कोई भी लेट फीस आपके ऊपर नहीं लगेगी। लेट फीस का एक सेक्शन होता है, वो भी मैं बता देता हूँ, 234F के अंदर आपकी लेट फीस लगाई जाती है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट आइए, अगर 2.5 लाख से आप 5 लाख के बीच में दिखाना चाहते हैं तो उस केस में आपके ऊपर लेट फीस लगाई जाएगी 234F के अंदर ओनली 1000 रुपीज की। नेक्स्ट, अगर अबव 5 लाख है, अबव 5 लाख के केस में आपके ऊपर 5000 लगाई जाएगी। सो 5000 की लेट फीस तब लगती है जब आप अपनी टोटल इनकम 5 लाख से अबव दिखाएंगे, तब आपके ऊपर 5000 की लेट फीस यहां पर लगाई जाएगी। ठीक है सर, ये चीज़ हमको समझ में आ गई। एक और नया सेक्शन आया है जो करंट ईयर ही आया है, क्या आप 31 दिसंबर के बाद में भी फाइल कर सकते हो? यस सर, लेकिन वो मैं आज ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगा। एक सेक्शन होता है जो हमारा फाइनेंस एक्ट 2022 के अंदर ही आया है, सेक्शन नंबर 139(8A updated return का। लेकिन क्योंकि अपडेटेड Return हर कोई फाइल नहीं कर सकता, वहां पे बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, अगर आप उन कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं तभी आप इसके अंदर जा सकते हैं, इसीलिए नॉर्मल Return के अंदर क्लासीफाई नहीं की जाती है, तो इसको आज हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। वैसे आप 31 दिसंबर के बाद में भी अगर 31 दिसंबर 22 के बाद में फाइल करना चाहते हो तो 139(8A के अंदर अपडेटेड ITR को फाइल कर सकते हो। अब एक छोटा सा टैक्स प्लानिंग सुन लीजिए। अगर आप 31 जुलाई से पहले ये वीडियो देख रहे हो और आपके क्लाइंट के केस में कुछ इश्यूज आ रहे हैं, आपके पास डेटा अवेलेबल नहीं है, या फिर ये भी हो सकता है कि आपकी कोई पैन से आधार लिंक नहीं हो पा रहा, बैंक अकाउंट प्री वैलिडेट नहीं हो पा रहा और रिफंड बनता है क्लाइंट का, तो इन सभी केसेस में काफ़ी सारी कॉम्प्लेक्सिटी, प्रैक्टिकल चैलेंजेस आ सकते हैं जिसकी वजह से आप थर्टी फर्स्ट तक जो है अपनी ITR फाइल ना कर पाएँ। उस सिचुएशन में मैं एडवाइस ये करूंगा कि अगर आपको ये लेट फीस से बचना है तो एक छोटी सी प्लानिंग आप कर सकते हो जो कि लॉ के अंदर लॉ बिल्कुल अलाउ करता है। सेक्शन 139(1 में आप रिटर्न फाइल कर दीजिए उस डेटा के साथ जो डेटा आपके पास अवेलेबल है। उसके बाद में आप रिटर्न को वेरीफाई भी कर दीजिए, फाइल कर दीजिए, वेरीफाई भी कर दीजिए, उसके बाद ही आप उसको रिवाइज कर पाओगे। ध्यान रखना, जब तक वेरीफाई नहीं करोगे तब तक आप रिवाइज रिटर्न फाइल नहीं कर पाओगे। सेक्शन 139(1 में आपने एक बार रिटर्न फाइल कर दी, उसके बाद एक सेक्शन आता है जो कि मैं साथ के साथ डिस्कस कर लेता हूँ, 139 सब सेक्शन 5 का, जो कि होता है रिवाइज रिटर्न का। रिवाइज रिटर्न आप कर सकते हो 31 दिसंबर 2022 तक। सो, अगर आपने अपनी ओरिजिनल रिटर्न 139(1 के अंदर कोई मिस्टेक कर दी थी, इवन आप 139(4 की जो रिटर्न होती है बिलेटेड रिटर्न, उसको भी रिवाइज कर सकते हो, लेकिन बिलेटेड रिटर्न फाइल करोगे तो लेट फीस तो लगी जाएगी। हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, लेट फीस कैसे बचाई जाए। तो आप ये काम कर सकते हो, जितना डेटा अवेलेबल है, जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, उसके बेसिस पे आप इकतीस जुलाई तक जो है 139(1 के अंदर रिटर्न फाइल कर दीजिए, ई वेरीफाई कर दीजिए। उसके बाद में आप जो है उसको रिवाइज कर दीजिएगा, उसके रिटर्न को रिवाइज कर दीजिएगा जो करेक्ट डेटा है उसके बेसिस पर। तो इस तरीके से छोटी सी टैक्स प्लानिंग आप कर सकते हो। जाते जाते गाइस मैं बताना चाहूंगा हमारे कोर्स के बारे में। GST income tax TDS का जो हमारा कोर्स है वहाँ पे सारे प्रैक्टिकल इश्यूज जो है वो हमने डिस्कस किए हैं। जो छोटी छोटी बातें मैं आपको बताता हूँ, जीटीआई और टोटल इनकम, डिडक्शंस कौन कौन सी हैं, फाइव हेड्स ऑफ इनकम कौन कौन से होते हैं इनकम टैक्स के अंदर, ये सारी डिटेल्स बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव और वास्ट कोर्स है। अगर आप GST, income tax and TDS detail में सीखना चाहते हैं और इतने अफोर्डेबल प्राइस में आई डोंट थिंक आपको कहीं पर भी मिलने वाला है। लाइफ टाइम वैलिडिटी मिलती है इसके अंदर, 200 आवर्स का यहाँ पर आपको वीडियो कंटेंट मिलता है, आपको सपोर्ट मिलता है इस कोर्स के अंदर, कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट है, पीडीएफ नोट्स हैं, एक्सेल शीट्स हैं, उसके बाद फुल लाइफ टाइम एक्सेस है, अनलिमिटेड व्यूज़ आपको मिलते हैं और मोबाइल पे, पीसी पे, लैपटॉप के ऊपर आप कहीं भी इसको देख सकते हैं। उसके बाद में अगर आप कंटेंट देखेंगे तो नीचे वैसे मैं इसका लिंक दे दूंगा, वहां पे जाकर के आप इसका डिटेल करिकुलम जो है हमारे कोर्स का वो देख सकते हो। जीएसटी पूरा डिटेल में बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सभी प्रोविजंस मिलेंगे, इनकम टैक्स के सारी ITR filing basic to advance सभी चीज़ें मिलेंगी और टीडीएस की भी बेसिक से एडवांस सारी चीज़ें मिलेंगी। कोर्स प्राइस जो है फर्स्ट अगस्त से बढ़ सकता है, सो अगर आप इंटरेस्टेड हो सो आप जरूर चेक कर सकते हो इस कोर्स को। और अभी तक अगर ITR फाइल नहीं की है तो प्लीज़ अपनी ITR due date से पहले ज़रूर फाइल कर दीजिए। इकतीस जुलाई ड्यू डेट है, ड्यू डेट तक आप ITR फाइल कर सकते हैं, कोई लेट फीस नहीं लगेगी। उसके बाद भी आप फाइल कर सकते हो। वो सारे प्रोविजंस, वो सारी चीज़ें हमने आज के सेशन में डिटेल में डिस्कस की। आशा करता हूँ गाइस आपको आज का सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you so much for joining today session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.